Hello everyone, welcome to my channel Politypur. आज हम समझेंगे कोर 14 की सेकेंड चैप्टर, समझेंगे Pandita Ramabai जी के बारे में, वो कौन थे, क्या करते थे और क्यों हम उनके बारे में पढ़ रहे हैं। Okay, Pandita Ramabai was a social reformer who worked for women emancipation. वो एक सोशल रिफॉर्मर थी, which means उन्होंने सोसाइटी में कुछ रिफॉर्म लाए, क्योंकि पहले सोसाइटी में बहुत सारे बैड प्रैक्टिसेस चल रही थी। फॉर एग्जांपल कास्ट सिस्टम हो गया, sati system, womens were facing a lot of exploitation and torture also. जितने भी सारे वुमेन थे उनकी एम्पावरमेंट के लिए, उनके अगेंस्ट जो जो टॉर्चर वगैरह हो रही है उसको ख़त्म करने के लिए उन्होंने बहुत सारे रिफॉर्म लाए, बहुत सारे चेंजेस लाए सोसाइटी में। इसलिए उन्हें बोला जाता है एक social reformer who worked for women emancipation. Emancipation means नारी मुक्त। She was born on 23rd April of 1858 in Karnataka. Karnataka में वो पैदा हुए थे and her full name was Ramabai Dongre. Actually उनका नाम था रमाबाई डोंगरे। ये जो पंडिता है उनको एक टाइटल मिला। She was born in a Brahmin family. वो एक ब्राह्मण फैमिली में पैदा हुए थे। She started campaign for women empowerment and opened many institution for women's development. Women empowerment के लिए उन्होंने बहुत सारे अभियान चलाए ताकि जितने भी सारे नारी हैं उनको पता चले कि उनकी वैल्यू क्या है, वो क्या कर सकते हैं, उनके अंदर कितनी पोटेंशियल है। और इसके लिए उन्होंने बहुत सारे अनुष्ठान भी खोले, इंस्टीट्यूशन मीन्स अनुष्ठान। Her father's name was Anant Shastri Dongre and mother's name was Lakshmi Bai Dongre. She was fortunate because she got opportunity to study at that time when women were forced to get marry at a very young age. उनको भाग्यशाली माना जाता था क्योंकि जिस समय पर छोटे बच्चियों को शादी करा दी जाती थी उसी टाइम पर उन्हें अपॉर्चुनिटी मिला कि वो पढ़ाई कर सके, आगे बढ़ सके और फाइनेंशियली वो इंडिपेंडेंट हो सके। She was very intelligent and Saraswati title was given to her for her great knowledge in Sanskrit. उनको टाइटल मिली क्योंकि वो संस्कृत में बहुत ही अच्छी नॉलेज रखते थे, that's why उनको सरस्वती टाइटल मिली। She married to Shri Bipin Chandra Medhavi and after 19 months her husband died. उनके शादी की 19 महीने बाद उनकी हस्बैंड की डेथ हो गई थी। She lived with her daughter Manorama and later she moved to Pune and joined social reform organizations and worked very hard for solving social problems. उनके हस्बैंड की डेथ के बाद वो अपनी डॉटर के साथ रहने लगे। उसके बाद वो पुणे आ गए और उधर आके सोसाइटी में जितनी भी सारी बैड प्रैक्टिसेस थी उनके ऊपर उन्होंने काम करा, बहुत सारे चेंजेस लाए एंड बहुत सारे जो प्रॉब्लम्स थी सोसाइटी में उनको उन्होंने सॉल्व किया। She was aware of various problems faced by women such as discrimination, exploitation, forcefully getting married. Their work was limited between four walls of home. तो उनको पता था कि उस टाइम पे वुमेन क्या क्या चीज़ें फेस कर रही है। फॉर एग्जाम्पल डिस्क्रिमिनेशन तब हुआ करता था कि जितनी भी अपॉर्चुनिटी रिस्पेक्ट वुमेन को मिलता था उससे कई ज़्यादा मेन को मिलती थी एंड वुमेन के ऊपर बहुत सारे एक्सप्लॉयटेशन एंड टॉर्चर किया जाता था, वो डाउरी के ऊपर हो या फिर उनको अपॉर्चुनिटी ना देना, उनको पढ़ाई करने के लिए नहीं देना, उनको वेदास पढ़ने के लिए प्रोहिबिट करा जाता था, फोर्सफुली गेटिंग मैरिड, उनको फोर्सफुली मैरिज कराया जाता था।
Their work was limited between four walls of home. उन्हें बोला जाता था कि तुम सिर्फ घर के चार दीवार के अंदर रहकर ही काम करो और घर के बाहर जाने की कोई ज़रूरत नहीं है, which is very wrong. They needed permission from male members of house for every little things. छोटी छोटी चीज़ों के लिए उन्हें घर की जो मेल मेंबर्स है उनसे परमिशन लेना पड़ता था। She fought till her last breath for women's right and freedom. तो वुमेन के लिए वो अंतिम सांस तक वो लड़ते रहे। She was against gender inequality, discrimination and patriarchy, exploitation against women. Gender inequality means male and female के बीच जितनी भी सारे डिस्क्रिमिनेशन हुआ करते थे, जितनी भी सारी अनइक्वल चीज़ें चल रही थी कि मेल को ज़्यादा इंपॉर्टेंस दिया जाता है, उनको ज़्यादा अपॉर्चुनिटी मिलती है, उनको परमिशन नहीं चाहिए होती थी, तो ये जो सारी चीज़ें थी वो वुमेन को नहीं मिलती थी, वो इससे अपोज करते थे। Patriarchy system placed women within the four walls of the home. जो पैट्रियार्की सिस्टम थी विच मीन्स घर में मेल मेंबर को ज़्यादा इंपॉर्टेंस दिया जाता है, घर में जो पिताजी होते हैं आपके, जो फादर, उन्हें ज़्यादा इंपॉर्टेंस मिलती थी पहले के ज़माने में, जिसको कि पैट्रियार्की बोला जाता था। सो ये जो पैट्रियार्की सिस्टम थी उसी के वजह से वुमेन को घर के अंदर ही रहना पड़ता था एंड घर के काम ही करने पड़ते थे, डोमेस्टिक वर्क जिसको बोला जाता है। And they believe that women are made for household work and reproduction only. पहले ये माना जाता था कि जो जितनी भी सारे वुमेन हैं वो सिर्फ इसलिए बने हैं कि वो घर के काम कर सके और बच्चा पैदा कर सके। That was the thinking. She fought against it and Pandita Ramabai ji ने इसके अगेंस्ट वॉइस उठाई उन्होंने और इसके वो अपोज गए। According to Pandita Ramabai, caste system practice is root cause of every discrimination. Pandita Ramabai ji का मानना था कि जो कास्ट प्रैक्टिसेस चल रही है, कास्ट बड़ा है और दूसरा कास्ट छोटा है, एंड अनटचेबिलिटी एंड ऑल जो चल रही थी वो ही सारे के सारे डिस्क्रिमिनेशन की रूट कॉज है। मीन उसी से ही सारा का सारा डिस्क्रिमिनेशन शुरू हुआ है। So she wanted to abolish caste system so that gender discrimination problem can be solve. तो उनका मानना था कि जितनी भी सारी प्रॉब्लम है वो कास्ट सिस्टम से आती है, तो पहले उसी को ही ख़त्म करो ताकि बाकी सारे प्रॉब्लम जल्दी से सॉल्व हो जाए। She was against caste system of Hinduism. में जो चार वर्ण थे, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य एंड शूद्र, वो इसके अगेंस्ट थे। That's why she converted to Christianity in 1883। वो ब्राह्मण फैमिली पैदा हुए थे, which is the highest caste of varna system. तो उन्होंने बहुत सारी ऐसे डिस्क्रिमिनेशन छोटे समय में से ही उन्होंने देखा है, बहुत सारे discrimination. That's why she converted to Christianity in 1883। तो उन्होंने क्रिश्चियन रिलीजन को अपना लिया। She also didn't like Brahmin tradition, so she moved away from Hinduism. क्योंकि वो जो ब्राह्मणिक ट्रेडिशन थी उसे पसंद नहीं करते थे, तो इसलिए उन्होंने हिंदुइज्म को छोड़ दिया और उन्होंने क्रिश्चियनिटी अपना लिया। She moved to various places like Calcutta, Bengal and aware people about importance of women's education. तो रमाबाई जी ने जगह-जगह घूमकर लोगों को अवेयर किया कि अगर आप एक वुमेन को एजुकेट करवाते हो तो उसके कई सारे फायदे हैं, चाहे वो फैमिली में हो या फिर कंट्री के लिए, बहुत सारे फायदे होते हैं और हर एक इंसान का ये राइट है कि, कि वो एजुकेट बने। Pandita Ramabai was awarded Kaisar Hind in 1919 for her hard work towards women's education. क्योंकि नारी शिक्षा के लिए बहुत सारे काम करे उन्होंने, बहुत सारे कैंपेन चला, इंस्टीट्यूशन खोला, बहुत सारे बड़े-बड़े स्टेप्स लिए। दैट्स वाई उनको 1919 में कैसर हिंद अवार्ड मिली।
According to her, women who are widow and who didn't have children are facing problems and their situation was pathetic and vulnerable at that time. तो उनको बोलना था कि बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम वो वुमेन फेस करती है जो कि विडो है, मीन्स जिनके हस्बैंड मर गए हैं, उनके पास एक बेटा नहीं है, ठीक है, उन्हीं औरतों को ही ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉब्लम फेस कर। According to Pandita Ramabai, every woman should be educated and financially independent. उनका बोलना था कि हर एक नारी को एजुकेटेड बनना चाहिए, पढ़ना चाहिए, लिखना चाहिए एंड फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट बनना चाहिए। मीन्स वो अपना खर्चा खुद कमाए सके, वो खुद से कमाए, ठीक है, और दूसरे के ऊपर वो डिपेंड ना करे। She established Sharda Sadan in which she started empowering women. Its headquarter was in Bombay. उन्होंने शारदा सदन नामक एक इंस्टीट्यूशन खोला जिसमें कि जितनी भी सारी नारी थे उनको लाते थे और उधर उनको एम्पावर करते थे, उनकी वैल्यू बताते थे, पढ़ने लिखने से क्या होता है वो बताते थे और कैसे वो जितनी भी सारी प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं उनसे कैसे बाहर आए ये भी बताते थे, जो कि बॉम्बे में था। She started Mukti Mission and started teaching various skills so that women could be self-reliant. तो उन्होंने मुक्ति मिशन एक स्टार्ट करा कैंपेन जिसमें कि वो वेरियस स्किल्स देते जिससे कि सारे वुमेन पैसा कमा सकते हैं। She founded Arya Mahila Samaj on 30 November 1882 and led women to live a dignified life. वो आर्य महिला समाज उन्होंने बनाया जिससे कि उन्होंने वुमेन को बताया कि आपको एक सम्मानजनक, एक मर्यादापूर्ण जीवन जीना है। लोगों को अवेयर करते थे वुमेन को। She was against child marriage, polygamy and torture against women. She became voice of millions tortured women. वो चाइल्ड मैरिज मीन्स बाल्य विवाह के विरोध थे, पॉलीगामी एक इंसान कई सारे इंसान से शादी नहीं कर सकता था उसके विरोध थे, टॉर्चर अगेंस्ट वुमेन जो हमें पता है। सो, ऐसी कई सारी टॉर्चर्ड वुमेन थी जिनकी वॉइस बनी Pandita Ramabai. D K Karve said Pandita Ramabai is one of the greatest daughter of modern India. D K Karve ji ने बोला कि जो Pandita Ramabai है वो मॉडर्न इंडिया की एक बहुत ही महान बच्ची है, ठीक है।